ये देखिए इसमें कितना अच्छा स्पंज आया है। हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका cartdue kitchen में। मेरा नाम है मनीषा। आज हम बनाने वाले हैं व्रत में खाने वाला कुट्टू के आटे का cake और इसको हम कुकर में बनाएंगे। इसके लिए मैंने लिया है एक कप कुट्टू का आटा, three fourth cup powdered sugar, half cup oil, दूध लगभग आधा कप मैंने लिया है, ये थोड़ा कम ज्यादा हो सकता है, half teaspoon baking soda, one four teaspoon baking powder और थोड़े से बादाम। साथ ही इंग्रेडिएंट्स की लिस्ट आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी। अगर आप ये वीडियो पहली बार देख रहे हैं तो इस वीडियो को लाइक करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। तो चलिए शुरू करते हैं अपनी आज की रेसिपी। अब सबसे पहले हम बादाम को चॉप करेंगे। ये बादाम मैंने चॉप कर लिए हैं। अब मिक्सिंग बाउल में हम सबसे पहले डालेंगे पाउडर्ड शुगर। अब इसमें मिलाएंगे ऑयल। मैंने मूंगफली का तेल काम में लिया है, ध्यान रखिएगा इसमें व्रत में खाने वाला तेल ही हमें डालना है। अब इसको अच्छे से मिक्स करेंगे। ये अच्छे से मिक्स हो गया है, बस इसमें ध्यान यही रखना है कि इसमें कोई लम्स ना हो। अब हम इसको साइड में रखेंगे। एक छन्नी लेंगे, उसमें हम ये डालेंगे अपना कुट्टू का आटा। इसी में मिलाएंगे बेकिंग पाउडर और बेकिंग सोडा। इसको सबको मिक्स करते हुए इसी में छानेंगे। इससे बेकिंग पाउडर और सोडा सब कुछ आटे में अच्छी तरह से मिक्स हो जाता है। ये कुट्टू के आटे को हमने अच्छे से छान लिया है। छानने से ही देखिए अगर कुछ इसमें एक्स्ट्रा होता है तो वो निकल जाता है। अब इसको अच्छे से मिक्स करेंगे। ये मिक्स हमारा बहुत गाढ़ा है। अब इसमें थोड़ा-थोड़ा करके दूध ऐड करेंगे। दूध हमें एक साथ नहीं डालना है, थोड़ा-थोड़ा करके ही डालना है, क्योंकि हमें cake का बैटर तैयार करना है। ये बैटर हमारा तैयार हो गया है। ये देखिए ये इतना गाढ़ा ही रहेगा। अब हम इसको साइड में रखेंगे और सबसे पहले कुकर को गर्म करने रखेंगे। ये कुकर मैंने गर्म करने रख दिया है। इसको हम लो फ्लेम पे रखेंगे और इस तरह का कोई भी स्टैंड हम कुकर के अंदर रखेंगे, क्योंकि cake टीन को हमें डायरेक्ट नहीं रखना है। कुकर को हम पांच मिनट के लिए ढक के रख देंगे और इसमें से विसिल हटा देंगे। जब तक कुकर प्रीहीट हो रहा है हम ये cake टीन तैयार कर लेते हैं। इसके लिए इसको चारों तरफ से ऑयल से अच्छे से ग्रीस करेंगे हम। ऑयल अच्छे से ग्रीस हो गया है। अब हम इसमें एक चम्मच कुट्टू का आटा डालेंगे और इसको इस तरह से बिना अंदर हाथ लगाए चारों तरफ घुमाएंगे आटे को।
इस टीन के अंदर हमें हाथ नहीं लगाना है बिल्कुल भी। ये देखिए, ये चारों तरफ अच्छे से आटे से डस्ट हो गया है। जो एक्स्ट्रा आटा है इसको हम निकाल लेंगे। अब इसमें ये जो बैटर हमने तैयार किया था इसको डाल देंगे। ये सारा बैटर हमने इसमें डाल दिया है। अब इसको इस तरह से दो तीन बार हमें टैप करना है, इसमें कोई बबल नहीं रहना चाहिए। अभी जो बादाम हमने चॉप किए थे इसको इस तरह से ऊपर से डाल देंगे। इसको एक बार फिर से हम टैप करेंगे ताकि बादाम अच्छे से सेट हो जाएंगे। कुकर भी प्री हीट हो गया है। अब इसको हम कुकर में रखते हैं। ये देखिए, इसको इस तरह से हम कुकर के अंदर रख देंगे। ये टीन को मैंने कुकर में रख दिया है। अब हम इसको ढक्कन लगा देंगे। ध्यान रखना है इसमें विसिल नहीं होनी चाहिए, नहीं तो cake हमारा बिल्कुल भी नहीं फूलेगा। और फ्लेम को हमें बिल्कुल लो रखना है। लगभग आधे घंटे के लिए इसको हम पकने देंगे। आधे घंटे तक हमें कुकर नहीं खोलना है। इसके बाद हम इसको चेक करेंगे। आधा घंटा हो गया है। अब हम cake को चेक कर लेते हैं। इसको हम एक नाइफ से चेक करेंगे। ये देखिए, ये बिल्कुल क्लीन निकला है, मतलब हमारा cake बनके तैयार हो गया है। अब हम cake को कुकर से बाहर निकाल लेंगे और इसको 15-20 मिनट ठंडा होने के लिए छोड़ देंगे। 20 मिनट हो गए हैं, ये cake ठंडा हो गया है। अब हम इसको कट कर लेते हैं। ये देखिए, इसमें कितना अच्छा स्पंज आया है। इस cake को आप व्रत में बना के खा सकते हैं। तो आप ये रेसिपी जरूर ट्राई करें और कमेंट बॉक्स में बताएं आपको ये रेसिपी कैसी लगी। साथ ही इस वीडियो को लाइक करें और अगर आप हमारे वीडियो को पहली बार देख रहे हैं तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर पास वाले बेल आइकन को दबाकर ऑल क्लिक करें। Thank you.